बड़ी खबर इस वक्त की, आज एक अहम बैठक होने जा रही है। punjab के मुख्यमंत्री bhagwant mann और हरियाणा के मुख्यमंत्री Manohar lal के बीच एक अहम बैठक। सुबह 11:30 बजे का समय, 11:30 बजे ये बैठक होगी और सालों से लंबित इस मुद्दे को लेकर आज समाधान हो सकता है, कुछ सकारात्मक बातें इस बैठक से निकलकर सामने आ सकती हैं। विचार विमर्श किया जाएगा इस मुद्दे को लेकर और हरियाणा के हक में पहले ही सुप्रीम कोर्ट का फैसला आ चुका है और हरियाणा के मुख्यमंत्री Manohar lal ये कह चुके हैं कि SYL Haryana वासियों का हक है, उनको उनका हक मिलना चाहिए और आज इसी को लेकर आज बैठक होने जा रही है। SYL का मुद्दा जो कि दशकों पुराना है और इसे लेकर यह अहम बैठक होगी। सुप्रीम कोर्ट की तरफ से पहले ही हक में फैसला सुनाया जा चुका है हरियाणा के, और उसके बावजूद punjab की तरफ से सुप्रीम कोर्ट के फैसले को पूरी तरह से मंजूर नहीं किया गया। SYL को लेकर कोई पहल आगे नहीं की गई और फिर सुप्रीम कोर्ट ने फटकार लगाई punjab सरकार को। punjab सरकार से कहा कि आपस में बैठकर इस मसले को सुलझाया जाए और इसके बाद ये बैठक होने जा रही है। मुख्यमंत्री Manohar lal और punjab के मुख्यमंत्री bhagwant mann के बीच ये बैठक होगी और इस बैठक के बाद जो बातचीत होगी उसकी एक रिपोर्ट सुप्रीम कोर्ट तक भी पहुंचाई जाएगी। तो SYL का ये मसला है क्या, इतने लंबे समय से क्यों लंबित है, इसके बारे में भी आपको बता देते हैं। ग्राफिक्स के जरिए आपको दिखाते हैं कि किस तरह से ये मसला काफी समय से लंबित है। हरियाणा ने 1976 में punjab को 1 करोड़ रुपए दिए थे इस नहर को लेकर और punjab ने 1977 में SYL निर्माण की मंजूरी दे भी दी थी। उसके बाद punjab मंजूरी के बाद लगातार आनाकानी करता रहा। 1989 की बात करें, 1979 में हरियाणा की तरफ से फिर से पहल की गई, फिर से कहा गया पुनर्गठन एक्ट की धारा 78 के तहत punjab को चुनौती दी गई। 1981 में एक बार फिर से दोनों राज्यों के बीच समझौता हो गया इस मसले को लेकर। 1982 में नहर का निर्माण शुरू कर दिया गया और 1985 में राजीव लोंगोवाल समझौता हुआ और ये मसला इसी तरह से अटकता रहा। 1990 में 2 इंजीनियर की हत्या हुई थी, जिसके बाद हालात बिगड़ गए थे और सुप्रीम कोर्ट ने punjab को नहर निर्माण के निर्देश दे दिए हैं, बावजूद इसके नहीं हो पाया है अब तक इस नहर का निर्माण। हमेशा हरियाणा के हक में ही यह फैसला आया।